राधे राधे, आज मैं बना रही हूँ सेव भाजी। तो सेव भाजी बनाने के लिए एक मसाला तैयार करेंगे। ये मैंने दो मिर्च और छोटा टुकड़ा अदरक का इसमें दरदरा कूट लेंगे। और ये बाकी ये मसाले टमाटर, प्याज, ये दरदरा कूटा हुआ मसाला है जो अभी तैयार किया था, मिर्ची खड़ी, जीरा और ये सेव सेव भाजी बनाने के लिए सेव। और बारीक वाले सेव नहीं लेने हैं, जो भुजिया वाले आते हैं, मोटे वाले सेव लेने हैं। तो कढ़ाई में मैंने यहाँ सरसों का तेल डाला है, साथ में डाला है जीरा, थोड़ा सा हींग और इसको हल्का जीरा चटकने तक पकाएँगे। और जो हमने मसाला भी तैयार किया था, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही डालेंगे प्याज। प्याज मैंने यहाँ दो लिए प्याज और उसको बारीक काट लिया है। साथ में डालेंगे टमाटर। दो टमाटर मैंने बारीक काट लिए थे। बहुत ज़्यादा बारीक काटे नहीं कि इसमें प्याज और टमाटर अच्छे से पैन में ही हमारा पक जाएगा। तो ढक्कन लगा के थोड़ी देर के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देंगे, जिससे टमाटर और प्याज अच्छे से पक जाए। अब हम डालेंगे इसमें बाकी मसाले। ये मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया यहाँ पे, धनिया पाउडर और साथ में डालेंगे मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी हरी मिर्ची का इस्तेमाल किया हुआ थोड़ा सा ही डालेंगे। ये देखिए मैं थोड़ा सा ही डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालना है और नमक स्वाद अनुसार डालना है। ये सारे मसाले मैं अच्छे से पका लूँगी फ्राई करके। ये मसाले इतने अच्छे से पक जाएँगे ना, इसे पैन में ही अच्छे से पक जाएगा, बाकी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी थोड़ा सा यहाँ पानी डालेंगे और ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। बच्चे जो आज ये सब्ज़ी नहीं खानी, वो नहीं खानी करते हैं ना तो ये सब्ज़ी बनाएँगे ना तो प्यार से खा लेते हैं। किसी के भी साथ खाएँ, पराठे के साथ खाएँ, रोटी के साथ खाएँ, जो भी आपका मन करे उसके साथ खाएँ, बहुत ही टेस्टी लगती है। अभी थोड़ा देर हम इसको पकने के लिए ढक्कन लगा के रख देंगे। एक से डेढ़ मिनट के लिए इसी तरह से पकाएँगे तो अच्छे से इसी में पैन में ये पक जाएगी। देखिए, बढ़िया से तरीके से पक चुकी है। चेक कर लेते हैं। ग्रेवी एकदम से तैयार हो रही है। देखिए, बढ़िया अच्छा कलर भी आ गया है इसका पकने जैसा। ये फ्राई करके देख लीजिए कितना बढ़िया कलर आया। ये अच्छे से पक चुकी है। अभी साथ में हम डालेंगे इसमें दूध का प्रयोग करेंगे। दूध भी डाल सकते हैं, क्रीम भी डाल सकते हैं, पर इसमें क्या है, अगर दूध डालेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि क्रीम का उतना अच्छा फ्लेवर नहीं आएगा, क्योंकि हम इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे, दूध से ही अपनी ग्रेवी तैयार करेंगे। अच्छे से पक जाए, उसके बाद जो बॉयल दूध होता है ना, उसको हम इस्तेमाल इसमें करेंगे। इसमें हम दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। दूध जब डालें ना तो कंटिन्यूसली चलाते रहें, अगर हम रुक जाएँगे तो दूध फट भी सकता है। और बॉयल दूध का इस्तेमाल करें, कच्चे दूध का इस्तेमाल ना करें। अब इसमें हम सेव डालेंगे और सेव डालते ही सब्ज़ी एकदम से तैयार हो जाती है। अगर आपको तुरंत परोसनी है ना सब्ज़ी तो अच्छे तुरंत सेव डाल दें, नहीं तो ग्रेवी बना के तैयार करके ढक के रख दें और जब खाएँ तब इसमें सेव ऐड कर लें, क्योंकि सब्ज़ी इसमें गर्म ही परोसनी है, नहीं तो ये सेव उसमें घुल जाएँगे एकदम से और खाने में उतना स्वाद नहीं आएगा। ये सब्ज़ी हमारी बनकर एकदम से तैयार है, एकदम परफेक्ट तैयार हो चुकी है। साथ में हम एक तड़का तैयार करेंगे सर।
अब एक पैन में मैं थोड़ा सा घी डालूँगी और कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। पर ऊपर से घी का और इसके ऊपर मिर्ची का छौंक लगाएँगे ना तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है, तीखी भी नहीं होती है। और घी का छौंक लगाते ही इसकी खुशबू सब्ज़ी की ना हमारी बढ़ जाती है। और इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, जो मन चाह आपका पसंद हो उस सब्ज़ी रोटी से खाएँ, चावल के साथ खाएँ, किसी के भी साथ खाएँ। तड़का, और इसमें थोड़ा सा मिर्ची पाउडर मैंने ऐड किया, हल्का सा बिल्कुल, वो भी कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। और इसके तैयार है, अब इसको हम सब्ज़ी में ऐड कर देंगे। देखिए हरे धनिया के साथ और ये छौंक लगा दिया, इससे खुशबू बहुत अच्छी आएगी सब्ज़ी की। ये लीजिए हमारी सब्ज़ी तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।